Organ pipe दो तरीके के होते हैं, एक क्लोज्ड organ pipe होता है, एक ओपन organ pipe होता है, और एक ऐसा organ pipe नहीं होता जो दोनों ही तरफ से क्लोज हो जाए, दोनों तरफ से ओपन वाला फिर भी होता है। अच्छा, यहाँ पे होता क्या है, देखो यहाँ पर हवा की बात होती है साउंड में, है ना, तो हवा में एक चीज़ होती है प्रेशर, दूसरा होता है पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो देखो आसमान में हमारे पास कुछ प्रेशर है यहाँ पर, है ना, इस पॉइंट का प्रेशर भी उसी प्रेशर के बराबर होता है। यहाँ पर ये इस तरीके से क्लोज्ड है तो यहाँ पे प्रेशर में वेरिएशन हो सकते हैं। तो अगर यहाँ पे वाइब्रेशन की बात करी जाए तो मैं लिख सकता हूँ इस जगह पे प्रेशर नोड होगा, है ना, जहाँ भी ओपन होगा वहाँ पर प्रेशर का नोड हमको देखने को मिलेगा, और जहाँ पर क्लोज्ड है यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ this is pressure anti node, pressure anti node. ठीक, अब पार्टिकल के डिस्प्लेसमेंट की बात करें, यहाँ पर जो भी पार्टिकल है, अच्छा साउंड लॉन्गिट्यूडनल वेव होती है इस तरीके से, तो यहाँ वाला पार्टिकल इस तरीके से यहाँ पर एस एच एम कर सकता है, यहाँ पे जो पार्टिकल है वो इधर जा ही नहीं सकता, वो एस एच एम कर ही नहीं सकता, है ना। तो यहाँ पर हमारे पास पार्टिकल एक्चुअली इस तरीके से मूव कर सकता है, और यहाँ पे मैं क्या लिखूँगा, पार्टिकल एंटी नोड, तो यहाँ पे मैं क्या लिख दूंगा, पार्टिकल नोड। ये चीज़ हमें समझनी बहुत ज़रूरी है। जब पार्टिकल का एंटी नोड होता है प्रेशर का नोड होता है, जब प्रेशर का एंटी नोड होता है पार्टिकल का नोड होता है। और हमने देखा भी था जब हम प्रेशर और पार्टिकल के डिस्प्लेसमेंट का इक्वेशन लिख रहे थे, दोनों में हमारे पास पाई बाई टू का फेज डिफरेंस होता है, तो वो यही है। ऑलराइट, अब यहाँ पर वेव को हम दिखाएं किस तरीके से, तो यहाँ पे देखो एम्पलीट्यूड जो है इसका वो इस डायरेक्शन में है, उसको मैं दिखा नहीं सकता, दिखाऊंगा मैं यहाँ पर इस तरीके से, है ना, उसका एम्पलीट्यूड इस तरीके से ड्रॉ करूँगा। तो हम जो चीज़ ड्रॉ भी करते हैं वो हम बेसिकली पार्टिकल का एम्पलीट्यूड बनाते हैं। तो यहाँ पे देखो इस तरीके से मेरे पास सबसे बेसिक वाला जो वाइब्रेशन का मोड आएगा वो इस तरीके से आएगा। यहाँ पर सबसे बेसिक वाइब्रेशन का मोड किस तरीके से आएगा, यहाँ पर भी हमारे पास पार्टिकल का एंटी नोड होना चाहिए, इस जगह पे भी पार्टिकल का एंटी नोड होगा, यहाँ भी होगा, और यहाँ पर भी पार्टिकल एंटी नोड होगा। तो अब यहाँ पर जो हमारे पास सबसे फंडामेंटल वाला बनता है वो इस तरीके से बनता है। ये जो हमने बनाया है रेड कलर से, है ना, ये रेड कलर वाला जो है ये है पार्टिकल एम्पलीट्यूड। सिमिलरली हम प्रेशर के लिए भी ड्राइंग कर सकते हैं। मान लो मैं ग्रीन कलर से कर रहा हूँ प्रेशर एम्पलीट्यूड।
तो अब प्रेशर की बात क्या होगी, जहाँ पे पार्टिकल का नोड होता है प्रेशर का एंटी नोड होता है, तो उसका एग्जैक्टली ऑपोजिट सा बन जाएगा। जहाँ पर एंटी नोड है वहाँ पे नोड बना देंगे तो ये हो जाएगा। इस जगह पे हमारे पास नोड आ रहा था तो यहाँ पर एंटी नोड आ जाएगा। देखो इस तरीके से हमारे पास कुछ वाइब्रेशन होती है। अगर मैं प्रेशर वाला बनाऊँ तो, है ना, यहाँ पर ये हमें इस तरीके से देखने को मिलेगा। This is pressure amplitude. तो अब आप इसको कंपेयर कर सकते हो, हमारा जो string fixed at both end था वो यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको, प्रेशर वाले में दिख रहा होगा। यहाँ पे आपको क्या दिख रहा होगा, string open at one end वाली सिचुएशन यहाँ पे दिख रही है। इस केस में हम लिख सकते हैं, देखो ये सिमेट्रिक है ना, तो आप इसको सिमेट्रिक वाले स्ट्रिंग वाले केस से कंपेयर करना। तो यहाँ पर हम सीधे सीधे लिख पाएंगे, हमारे पास जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी आने वाली है वो आ जाएगी वी अपॉन टू एल। यहाँ पे फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या आएगी, वी अपॉन फोर एल। यहाँ पे हमारे पास ऑल आर प्रेजेंट, यानी कि एफ नॉट होगा, टू एफ नॉट होगा, थ्री एफ नॉट होगा। यहाँ पे हमारे पास only odds will be present. तो यहाँ पे क्या लिखूंगा मैं, एफ नॉट लिखूंगा, थ्री एफ नॉट लिखूंगा, फाइव एफ नॉट लिखूंगा। इस तरीके से हम चीज़ें कर सकते हैं। ये हमारी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होगी। फिर उसके बाद एक क्रॉस होता है तो first harmonic, sorry first overtone, second overtone, इस तरीके से आप बोल सकते हो। Harmonic, first harmonic, third harmonic, fifth harmonic. Similarly यहाँ पे first harmonic, second harmonic, third harmonic, क्योंकि एफ नॉट का जो मल्टीपल है वो। ओवरटोन कौन सी होती है, जो भी नेक्स्ट होती है वो first overtone, second overtone, third overtone, वो इस तरीके से आ जाएगी। तो इस चीज़ को आप यहाँ पर समझ सकते हो। अब एक और चीज़ हमें जो देखनी है, यहाँ पे कई बार वेलोसिटी का भी हमसे पूछ लिया जाता है। तो वेलोसिटी ऑफ साउंड उसको हम क्या बोलेंगे, वो हो जाती है under root of gamma R T divided by M. इन्हीं पे बेस्ड सारे के सारे क्वेश्चंस आते हैं। एक एंड करेक्शन और आ जाता है, उसको थोड़ी देर में हम देख लेंगे। हमारे पास दो तरीके के organ pipe है। एक को अगर मैं ओपन organ pipe बोलूँ तो कौन सा होगा, देखो ये भी ओपन है, ये भी ओपन है, ये लेकिन ये ओपन एट बोथ एंड्स है, तो इसको आपको ओपन organ pipe मानना है। अगर क्लोज organ pipe बोलूँ तो ये भी क्लोज नहीं है क्योंकि इधर से तो घुस ही सकते हैं, लेकिन इसको क्लोज मान लेना। तो हमारे पास इस तरीके से होते हैं, या फिर ज़्यादा डिटेल में इसको बताया हुआ ओपन एट वन एंड इस तरीके से बोला जा सकता है। ऑलराइट, यहाँ पे अब हम फंडामेंटल फ्रिक्वेंसीज, ओवरटोन्स सारी चीज़ें देख लेंगे। सबसे पहले दोनों में हम ड्रॉ करना शुरू करते हैं। हम हमेशा पार्टिकल का एम्पलीट्यूड बताते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमारी जो सबसे बेसिक वाली वाइब्रेशन इस जगह होने वाली है वो होगी इस तरीके से ये। यहाँ पर जो हमारी सबसे बेसिक वाइब्रेशन होने वाली है, यहाँ भी एंटी नोड, यहाँ भी एंटी नोड, या तो आप उसको इस तरीके से बना दो या चाहो तो आप उसको इस तरीके से बना दो, जो आपका मन करे आप उस तरीके से बना सकते हो। तो मैंने यहाँ पर उसको इस तरीके से बना दिया है।
ये हो जाएगी हमारे पास, देखो वेवलेंथ और लेंथ में आ, निकाल सकते हो आप रिलेशन। ये पूरी वेवलेंथ कुछ इस तरीके से हो गई यहाँ पे, तो हमारे पास जो ट्यूब की लेंथ है, length is equal to wavelength का वन फोर्थ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। V is equal to F lambda करोगे तो यहाँ से जो फ्रीक्वेंसी आएगी एफ नॉट, वो आ जाती है हमारे वी अपॉन फोर एल, इस तरीके से आपके पास आ जाएगी। इससे हम बोलेंगे फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, फर्स्ट हार्मोनिक आप इसको बोल दो, है ना, ये आ गई फंडामेंटल, और इसी को आप बोल सकते हो फर्स्ट हार्मोनिक। सेम चीज़ यहाँ पर आप करोगे, इसमें अब मैं बोल सकता हूँ कि जो लेंथ है वो वेवलेंथ की हाफ है। यहाँ पर मेरे पास आ जाएगा length is equal to wavelength का हाफ, यानी कि जो फ्रीक्वेंसी आ जाएगी वो आ जाएगी वी अपॉन टू एल, और इस फ्रीक्वेंसी को हम बोलते हैं फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, और इसी को हम बोलेंगे फर्स्ट हार्मोनिक। ठीक है, अब यहाँ पर एफ नॉट था, अगेन यहाँ पर हमारे पास टू एफ नॉट होगा, थ्री एफ नॉट होगा, तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ this will be two F naught, ये हो जाएगा हमारे पास थ्री एफ नॉट, क्योंकि ये हमारे पास फर्स्ट हार्मोनिक था और उसी का सेकंड टू से मल्टीप्लाई किया है, फिर थ्री से मल्टीप्लाई किया है, तो इसको मैं बोल सकता हूँ सेकंड हार्मोनिक, इसको मैं बोल दूंगा थर्ड हार्मोनिक। ठीक है, अच्छा यहाँ पर अब हमारे पास जो नेक्स्ट मोड बनने वाला है वो किस तरीके का बनेगा, उसमें क्रॉसिंग हो जानी है, है ना। अभी एक क्रॉसिंग थी पहले से ही, तो अब की बार हमें एक क्रॉसिंग और ऐड करनी है, दो क्रॉसिंग हम ऐड करेंगे तो इस तरीके का हमारे को कुछ सिचुएशन देखने को मिलेगी, है ना। इसको हम बोलेंगे फर्स्ट ओवरटोन, फर्स्ट ओवरटोन। आप ओवरटोन को ऐसे भी याद रख सकते हो, फंडामेंटल के ऊपर जो जो बनते आते हैं उसको first overtone, second overtone, third overtone बोलते हैं। और वो फर्स्ट जो भी नंबर का हार्मोनिक हो, ओवरटोन जो भी रेजोनेंट फ्रीक्वेंसीज आएंगी उनको ओवरटोन बोलते हैं। तो उस हिसाब से इसके बाद जो भी आएगी वो सेकंड ओवरटोन हो जाएगी। This is second overtone. Similarly overtone की बात करी जाए तो ये जो भी था उसके बाद first overtone, second overtone, this will be हमारी फर्स्ट ओवरटोन, सेकंड ओवरटोन। ठीक है, फर्स्ट हार्मोनिक के बाद ये देखो F naught is equal to V upon four L, इसके बाद हमारे पास आ जाती है इसका odd multiple three V upon four L, या फिर इसी को मैं लिख सकता हूँ थ्री एफ नॉट, यहाँ पे हो जाएगा हमारे पास five F naught. Three F naught वाले को आप क्या बोलोगे, इसको बोलोगे थर्ड हार्मोनिक, थर्ड हार्मोनिक, और इसे आप बोल दोगे फिफ्थ हार्मोनिक, फिफ्थ हार्मोनिक।
जल्दी जल्दी इनके डायग्राम बना लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास इस तरीके से मोड था, इसके बाद नेक्स्ट वाइब्रेशन क्या होगा, एक क्रॉस और ऐड हो जाएगा, वो आ जाएगा हमारे पास इस तरीके से। उसके बाद अगला वाला और क्या होगा, एक क्रॉस आया और ऐड हो जाएगा, तो यहाँ से ऐसे ऐसे इस तरीके से आएगी। ये हमने दो क्रॉस इस तरीके से ऐड कर दिया, ये हमारा फंडामेंटल था। फिर एक और क्रॉस ऐड कर दिया, अब एक और क्रॉस ऐड करना, वन टू थ्री इस तरीके से ही आ जाएगा, टी टी टी। तो इस तरीके से अब आगे की भी आप बना सकते हो। अगेन यहाँ पे आपको एक ही चीज़ याद रखनी है, फॉर्मूला हमारे पास क्या है जो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। एफ नॉट की वैल्यू हो जाती है वी अपॉन टू एल, तब हमें ऑल हार्मोनिक्स मिलते हैं। अगर एफ नॉट की वैल्यू होती है वी अपॉन फोर एल, तो वहाँ पर हमें सिर्फ ऑड हार्मोनिक्स मिलते हैं। इन दो चीज़ों से हमारा सारा का सारा काम हो जाता है। ये वाली वैल्यू कब आती है इस केस में, ये वाली वैल्यू कब आती है इन सब केसेस में। That's it. A closed organ pipe closed at one end is excited to support the third overtone. It is found that the air in the pipe has कितने नोड्स, कितने एंटी नोड्स। अब इस वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है डी। तो देखो यहाँ पर होगा क्या, हमारे पास इस तरीके से एक organ pipe है जो एक एंड से क्लोज है, सारे के सारे ओवरटोन्स बनाते हैं। हमारे पास फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी ऐसी होगी, फर्स्ट ओवरटोन इसका नेक्स्ट वाला जो होगा इस तरीके से, सेकंड ओवरटोन कितना हो जाएगा इस तरीके से हो जाएगा, थर्ड ओवरटोन में क्या हो जाएगा, आ, एक दो तीन, टोटल हमारे पास तीन इस तरीके से हो जाएंगे, एक दो तीन, ये हो गई हमारे पास थर्ड ओवरटोन। इसमें कितने नोड कितने एंटी नोड हैं, पहली बात तो प्रेशर की बात हो रही है या फिर किसकी बात हो रही है। तो देखो यहाँ पर एक दो तीन चार हमारे पास आ जाते हैं फोर नोड्स, और एंटी नोड कितने आ जाते हैं one two three four, four anti nodes. तो ऑप्शन डी बन जाता है हमारा करेक्ट आंसर। मेरा आपसे ये सवाल है, ये पार्टिकल के नोड्स का काउंट है या फिर प्रेशर के नोड्स का काउंट है? ये जो हमने डायग्राम बनाया है ये है पार्टिकल डिस्प्लेसमेंट वाली बात। अगर हम प्रेशर नोड एंटी नोड की बात करते हैं तो वो एग्जैक्टली इसका ऑपोजिट है, यहाँ पे एक एंटी नोड होता है, यहाँ पे नोड आ जाता है ना, इस तरीके से होता है। लेकिन अगेन वहाँ पे हमारे पास फोर प्लस फोर ही बात आती, नोड्स एंटी नोड बन जाते हैं, एंटी नोड्स नोड बन जाते हैं, तो भी ऑप्शन नंबर डी ही करेक्ट आता। तो इसलिए अच्छा बेसिक सा सवाल था। The two nearest harmonics of a tube closed at one end, open at another end are 220 hertz and 260 hertz. What is the fundamental frequency of the system? Again, बहुत ही आसान सवाल है। अब ये वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो।
इसका करेक्ट आंसर है ए। देखो हमारी ट्यूब क्या है, open at one end another end पे क्लोज्ड है, तो इसका मतलब हमारे पास कैसी सिचुएशन होगी, इस तरीके वाली सिचुएशन होगी, है ना, ये वाली। इसमें हमारे पास फ्रीक्वेंसी होती है फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, उसके बाद आती है हमारे पास थ्री एफ नॉट, फिर आती है हमारे पास फाइव एफ नॉट, फिर इस तरीके से हमारे पास आती जाती है। हमारे काम की चीज़ क्या है, किन्हीं भी दो के बीच का जो गैप है, gap is always equal to two F naught के बराबर। Two F naught is equal to gap की वैल्यू कितनी आ रही है यहाँ पर, two sixty minus two twenty which is equal to forty. यहाँ से एफ नॉट की वैल्यू आ जाती है हमारे पास कितने, twenty hertz. Option A becomes our correct answer. बहुत ही अच्छा सवाल था। Closed organ pipe has length L. The air in it is vibrating in third overtone with a maximum amplitude of A. Find the amplitude at a distance of L by 14 from the closed end of the pipe. तो L by 14 यहाँ पर हमारे पास एम्पलीट्यूड कितना होगा, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पहले इसको बना के देखो, क्या पता L by 14 पे हम यहाँ पे आ जाएं, क्या पता L by 14 पे हम यहाँ पे आ जाएं, क्या पता L by 14 पे हम यहाँ पे आ जाएं। जैसे इस पॉइंट पर हमारे पास एम्पलीट्यूड की वैल्यू ज़ीरो आ जाएगी, x is equal to zero पे एम्पलीट्यूड की वैल्यू ज़ीरो आ जाती है। यहाँ पे जो एम्पलीट्यूड की वैल्यू है वो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड के बराबर है। इस तरीके से अब आपको बताना है, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है सी। कैसे आया देखो, यहाँ पे हमारे पास थर्ड ओवरटोन है, पहले तो ये बनाना सीखना पड़ेगा हमें। यहाँ से ये थी हमारी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, ज़ीरो क्रॉसिंग यहाँ पे। थर्ड ओवरटोन में क्या हो जाएगा हमारे पास, तीन क्रॉसिंग आ जाएगी ना, फर्स्ट ओवरटोन ये होती है। थर्ड ओवरटोन मैं सीधे अब यहाँ पे ड्रॉ कर देता हूँ, दिस इज वन टू, ओ गलत हो गया, वन टू थ्री एंड ऐसे। यहाँ से मुझे कुछ अब इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। पहली चीज़ जो ये लेंथ एल है वो वेवलेंथ के कितने पार्ट है, मल्टीपल है। तो देखो यहाँ से यहाँ तक हमारे पास एक वेवलेंथ हो गई, और यहाँ से यहाँ तक हाफ हो गई, यहाँ से यहाँ तक वन बाई फोर हो गई। या आप इसको ऐसे देख सकते हो, अगर ये पार्ट को मैं बोलता हूँ ये वेवलेंथ बाई फोर था, तो ऐसा एक दो तीन चार पाँच छः और सात पार्ट है। मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर wavelength L is equal to seven times wavelength divided by four. यहाँ से मेरे पास जो वेवलेंथ की वैल्यू आ जाती है वो आ जाती है four divided by seven times L. ठीक, अच्छा एक बात बताओ, यहाँ पर तो पार्टिकल का एम्पलीट्यूड ज़ीरो ही है। अब हमें देखना है कि एल बाई फोर्टीन आता कहाँ है, उस पर वेवलेंथ के कितने पोर्शन तक मैं पहुँच चुका हूँ। एल बाई फोर्टीन को मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ, देखो इसी को फोर्टीन से डिवाइड कर दो, इसी को फोर्टीन से डिवाइड कर दो, ये हो जाता है टू, वो हो जाता है वेवलेंथ अपॉन एट। अब यहीं पे आती है ट्रिकी पार्ट। देखो मैं एक इस तरीके से वेव बना लेता हूँ, है ना, ये है हमारा x is equal to zero. यहाँ पर हमारे पास पूरी पूरी वेवलेंथ हो जाती है, ये मैं मार्क कर देता हूँ, दिस इज़ वेवलेंथ। तो ये वाली जो डिस्टेंस हो जाती है, ये हो जाती है वेवलेंथ का हाफ। ये वाली डिस्टेंस हो जाती है वो कितनी हो जाती है, वेवलेंथ बाई फोर। हमें कहाँ पर आना है, वेवलेंथ बाई एट पर, हमें इस जगह पर आना है वेवलेंथ बाई एट। क्या आप फेजेस में बात कर सकते हो? अगर इसका फेज़ था ज़ीरो तो यहाँ पर इसका फेज़ कितना था, टू पाई, इसका फेज़ कितना था पाई, इसका फेज़ था पाई बाई टू, इसका फेज़ कितना है पाई बाई फोर। तो हमारे पास जो एम्पलीट्यूड की वैल्यू हो जाएगी, एम्पलीट्यूड कैसा होता है, वाई की वैल्यू मैं क्या लिखता हूँ, y is equal to two A naught cos of k x, ये सॉरी यहाँ पे आएगा sine k x cos omega t, है ना, ये साइन का ग्राफ है। तो यहाँ पे मुझे देख के भी पता चल रहा है यार, यहाँ पे जो भी मैक्सिमम वैल्यू होती है एम्पलीट्यूड की, यहाँ पे इसका साइन फोर्टी फाइव टाइम्स मुझे वैल्यू मिलेगी। अगर ये वाली वैल्यू है हमारे पास एम्पलीट्यूड, तो ये वाली वैल्यू हो जाएगी ए साइन फोर्टी फाइव डिग्री, यानी कि A divided by root two, C हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। ठीक है, हमें इक्वेशन में जाने की ज़रूरत ही नहीं है, ग्राफिकली हम इसको देख करके समझ पा रहे हैं। हमारे पास इस तरीके से वेवलेंथ आ रही थी, ये हम देख पा रहे थे। हमसे पूछा गया कि भाई इस पॉइंट पे आपको मैक्सिमम एम्पलीट्यूड कितना मिल रहा है, बेसिकली एम्पलीट्यूड कितना है वहाँ पे। तो हमने यहाँ पे इसको ड्रॉ किया। अगर वो पाई बाई टू पे होता तो वेवलेंथ सॉरी एम्पलीट्यूड की वैल्यू ए के बराबर होती। वो आता है लैम्डा बाई एट पर, तो यहाँ पर हम आ जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर से थर्टी डिग्री के करस्पॉन्डिंग जो लेंथ होती है उस पर भी आपसे पूछा जा सकता था, सिक्सटी डिग्री के करस्पॉन्डिंग जो लेंथ होती है उस पर भी आपसे पूछा जा सकता था, अलग अलग जगह पूछा जा सकता था। इस तरीके से हम इसको सॉल्व कर लेंगे। ये जो आपने छोटा सा वीडियो देखा है, एक्चुअली एक छोटा सा पार्ट है एक बहुत ही प्यारे से crash course का, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। वहाँ पे हमने कंप्लीट physics को कवर किया है बहुत ही कम टाइम में, सारे के सारे कॉन्सेप्ट, बहुत सारे प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन, सारी की सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। Link is in the description, उसको ज़रूर देखना। कलरफुल पीडीएफ को वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। साथ में मेरे Vlogging Channel को भी सब्सक्राइब करो, क्योंकि पढ़ाने के अलावा मैं क्या करता हूँ वो भी आपको देख लोगे तो यार अच्छा लगेगा, मुझे कमेंट कर देना प्लीज़। हम मिलेंगे अगले वीडियो में या फिर कंप्लीट कोर्स में। जल्दी आ जाओ, जल्दी आ जाओ।